तो परेशान हो atrophy से तो शायद आप बहुत गलत टेंशन में पड़े हुए हो। वो इसलिए क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स या बहुत सारे आपको जो मिलने वाले हैं वो आपको सिर्फ और सिर्फ यही डराएंगे कि आपको varicocele है, atrophy है और atrophy की वजह से आपके टेस्टिस काम करना बंद कर देंगे और एक के बाद आपके शुक्राणु बनने बंद हो जाएंगे, आपके hormonal changes होंगे और ब्ला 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 बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके साथ, और जिसकी वजह से आप डरते भी हो, घबराते भी हो और आपको anxiety से लेकर depression से लेकर हर चीज़ होने लग जाती है जब आपको ये पता चलता है कि varicocele हो गया है, atrophy भी है। और atrophy सबसे पहले समझ लो कि atrophy होती क्या है। Atrophy होती है कि आपके टेस्टिकल्स अपना साइज धीरे धीरे करके छोटा करते जा रहे हैं। उसके पीछे रीज़न एक तरीके से मान लीजिए कि उनको प्रॉपर खाना पीना नहीं मिल रहा। मान के चलिए atrophy उस चीज़ को बोल देते हैं जब वो अपना साइज धीरे धीरे श्रिंकेज की तरफ बढ़ जाए या छोटा करना चालू कर दे। अब atrophy होती कैसे है उसको बड़े लेम समझाएंगे, बड़े आसान भाषा में समझाऊंगा आपको। Atrophy उस जगह को या उस ऑर्गन की atrophy होनी चालू होती है जब उसको पूरी तरीके से खाना पीना नहीं मिले। खाना पीना जैसे कि ब्लड सप्लाई आपकी सर्कुलेशन दे रही है, वहाँ पर उसको न्यूट्रिशन दे रही है, ऑक्सीडाइज दे रही है, ऑक्सीजन दे रही है, बहुत सारी अलग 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 चीज़ें वो आपको प्रोवाइड कराती है आपके ऑर्गन को। बट जब वो चीज़ें मिलनी बंद हो जाती हैं तब वो क्या करता है, अपनी टेस्टिकल्स को धीरे धीरे करके उसको छोटा करना चालू कर देता है। उसको हम atrophy कह देते हैं बहुत आसान भाषा में। अब वो atrophy होती क्यों है, उसके पीछे सबसे पहले रीजन जिसकी वजह से आप बहुत डरते हैं उसका नाम है varicocele. अब varicocele क्या करता है, varicocele वहां पर ब्लड सर्कुलेशन की जो प्रॉपर चलनी चाहिए थी वो चलती नहीं है, जिसकी वजह से आपको atrophy आ जाती है। यहाँ पर पेशेंट घबरा जाता है और surgery की तरफ जल्दी से चला जाता है। Surgery के तरफ इसलिए भी जल्दी से चला जाता है क्योंकि surgery उनको एक ऑप्शन लगता है जिससे वो इस प्रॉब्लम से रिकवर कर पाए। बट ऐसा नहीं है। हम आयुर्वेद में भी देखते हैं जो पेशेंट आयुर्वेद ट्रीटमेंट भी ले रहा है उनकी atrophy भी खत्म हो गई। ये एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम होती है जो varicocele में के पेशेंट्स को आ जाती है, बट हर पेशेंट को नहीं आती। ये याद रख लो कि हर पेशेंट को atrophy नहीं आती, ये याद रखो, क्योंकि आप atrophy की वजह से ही सबसे ज्यादा घबराते हो और atrophy हर पेशेंट को नहीं मिलती है। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं, उन पेशेंट में अगर मैं पूरी की पूरी पॉपुलेशन 100 पेशेंट की बनाऊं तो 100 पेशेंट्स के अंदर में से किसी एक या दो पेशेंट को atrophy मिलती है, सारे पेशेंट को atrophy नहीं मिलती है। और अगर मिलती भी है तो आयुर्वेद से हमने उस चीज़ को रिकवर भी किया, आपके सामने रिपोर्ट्स है बिफोर आफ्टर, आप देख लीजिए। और अगर आपको इस बात का डर है कि varicocele है और मेरे को atrophy हो जाएगी और मेरे टेस्टिस श्रिंक हो रहे हैं, तो आप सबसे बढ़िया एक काम कीजिए, आप जाइए लैब में जाइए, और अपना एक टेस्ट करवाइए, कलर डॉपलर या स्क्रोटल कलर डॉपलर, जिसमें आपको ये पता चले कि आपके में श्रिंकेज है भी या नहीं, क्योंकि उसमें टेस्टिस का साइज भी मेंशन होता है, वॉल्यूम भी मेंशन करके देते हैं आपको डॉक्टर जो आपका टेस्ट करते हैं, वो आपको सारी चीज़ें लिख कर देंगे कि आपकी रिपोर्ट जो है वो नॉर्मल है या उसमें कोई प्रॉब्लम है। अपने आप जज मत करो, क्योंकि जब आप अपने आप जज करने लगते हो तो आप उस प्रॉब्लम को बड़ा बना लेते हो, इतना बड़ा बना लेते हो कि आप उसकी वजह से depression भी फेस करते हो, anxiety भी फेस करते हो और दिक्कत में भी आते हो। तो सिंपल सी बात है, अगर आपको varicocele है और आपको कोई सॉल्यूशन चाहिए तो अपने आसपास के डॉक्टर को प्लीज़ एक बार विजिट कीजिए। अगर आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे हमें अपनी रिपोर्ट शेयर कीजिए, मेरी टीम से बात कीजिए और उसका एक राइट सॉल्यूशन लीजिए। Thank you and thank you very much.